So hello everyone, we are back again with new watch video. तो आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं HT66 smartwatch, जो बेसिकली एक ब्लैक कलर के बॉक्स में आने वाली है। और ये वॉच जैसे कि आप देख सकते हो उसे हम अनबॉक्स कर लेते हैं। तो इसकी जो पैकेजिंग आने वाली है सेम टू सेम ओरिजिनल की तरह आपको इसकी पैकेजिंग मिलने वाली है। और ये इसका बेल्ट बॉक्स, तो इसे भी हम अनबॉक्स कर लेते हैं। और ये है इसका बेल्ट, सिलिकॉन ब्लैक बेल्ट आपको मिलने वाला है। ये सेम टू सेम ओरिजिनल में जैसे आपको बेल्ट की पैकेजिंग मिलती है वैसे मिल जाएगा। और ये है इसका मेन ब्लैक बॉक्स, तो हम इसे भी अनबॉक्स कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें आपको एक यूज़र मैनुअल मिल जाएगा, तो इसे हम रख देते हैं साइड में। और इसकी जो पैकेजिंग है सेम टू सेम आपको एच टी नाइन्टी नाइन की तरह मिलने वाली है। और ये इसका वायरलेस चार्जर, तो आपको इस वॉच में वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाएगा। और ये है मेन वॉच, तो मेन वॉच के साथ आपको एक लेदर केस मिल जाएगा। तो ये लेदर केस को भी हम साइड में रख लेते हैं। और वॉच की क्वालिटी की बात करूँ तो वॉच की क्वालिटी काफ़ी हद तक बढ़िया है। पीछे की तरफ आपको वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाएगा। और इसका जो पीछे का साइड है ये काफ़ी शाइनी है और अच्छी क्वालिटी का है। साइड में आपको क्राउन वर्किंग बटन, उसके नीचे आपको माइक और ड्यूअल वर्किंग बटन मिल जाएगा। लेफ्ट साइड में आपको ड्यूअल स्पीकर्स मिल जाएंगे और पीछे की तरफ आपको सेंसर्स मिल जाएंगे और वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाएगा। तो वॉच को कर लेते हैं अब हम ऑन। तो वॉच जैसे ही ऑन होती है वैसे ही आपको APPLE LOGO देखने के लिए मिल जाएगा।
सो, अगर हम डिस्प्ले की बात करें तो इसके जो डिस्प्ले काफ़ी हद तक कर्व डिस्प्ले है और काफ़ी हद तक ही इसका जो डिस्प्ले क्लियर डिस्प्ले है। और इसके हम वॉलपेपर्स चेक कर लेते हैं। तो ये इसके वॉलपेपर्स है, मैं क्राउन की मदद से इसे चेंज कर रहा हूँ। और इसके जो वॉलपेपर्स है ये अपडेटेड वॉलपेपर्स है। ये वॉलपेपर्स आपको कोई भी वॉचेस में नहीं मिलेगा। और इसके जो वॉलपेपर्स है काफ़ी सिमिलर है एच टी नाइन्टी नाइन की तरह। तो अब हम इसे सेट कर लेते हैं वॉच को बेल्ट के साथ। सो, अब हमने सेट कर लिया है वॉच को बेल्ट के साथ। तो सबसे पहले अब हम इसके क्राउन की मदद से इसे ऑपरेट करके देख लेते हैं। तो आप जैसे कि देख सकते हो क्राउन इसका प्रॉपरली वर्किंग क्राउन है। और ये एप्लीकेशन हम ओपन करने कर रहे हैं तो इसका एप्लीकेशन ऑन हो गया है। और अब हम सेटिंग्स में देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको मैं कुछ मेन्यू स्टाइल बता देता हूँ इसका। तो इसमें आपको फाइव मेन्यू स्टाइल मिलने वाला है। ये एक मेन्यू स्टाइल आपको मिल जाएगा। इसके अलावा यहाँ से आप चेंज कर, यहाँ पे आपको थीम का ऑप्शन भी मिल जाएगा, आप थीम भी चेंज कर सकते हो। आपको थ्री टाइप्स के थीम मिल जाएंगे। और मैं इस, इसके अलावा आपको चेंज करके बता देता हूँ इसका मेन्यू स्टाइल सेटिंग्स के थ्रू। तो ये मैं सेटिंग्स में चेंज कर लेता हूँ। डिस्प्ले में जाके आप क्राउन की मदद से भी ये इजीली कर सकते हो। सो, यहाँ पे मैं मेन मेन्यू स्टाइल में जाता हूँ और यहाँ पे सिक्स ग्रेड चॉइस कर लेता हूँ, तो आपको ये वाला मेन्यू स्टाइल मिल जाएगा। ये वाला मेन्यू स्टाइल भी दिखने में काफ़ी हद तक बढ़िया दिखता है और काफ़ी अच्छा लुक दे देता है आपकी वॉच को। तो मैं इसके अलावा भी आपको चेंज करके बता देता हूँ दूसरा वाला मेन्यू स्टाइल। तो इसमें फिर क्राउन की मदद से इसे कर रहा हूँ और अभी मैं आपको वेलक्रो वाला बता देता हूँ। तो ये है वेलक्रो वाला। ये जो मेन्यू स्टाइल है आपको कोई भी वॉच में नहीं देखने के लिए मिलेगा। और ये है इसका मेन्यू, तो यहाँ से आप डायरेक्टली भी जा सकते हो। मैं एक और चेंज करा के बता देता हूँ, फीट वाला द बता देता हूँ। तो ये भी, ये वाला भी मेन्यू स्टाइल आपको कोई भी वॉच में नहीं मिलेगा। तो मैं फिर से मेन्यू स्टाइल से यहाँ से आप ब्राइटनेस अप डाउन कर सकते हो, पासवर्ड सेट कर सकते हो। मैं पासवर्ड सेट करके बता देता हूँ, वन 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 मेरा पासवर्ड है। आपको फिर से आ, सेट करना है वन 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 और कोड एक्सेप्टेड आ जाएगा। तो जैसे ही आप नेक्स्ट टाइम आपका स्क्रीन लॉक हो जाएगा, तो जैसे कि आप देख सकते हो मैं अभी इसमें पासवर्ड डालूंगा तो मेरा वॉच अनलॉक हो जाएगा। तो अब हम इसे पासवर्ड को हटा देते हैं क्योंकि अभी हमें और वीडियो बनाना है इसके ऊपर, तो उसमें दिक्कत ना हो। और इसके अलावा आपको इसमें एक और मेन्यू स्टाइल मिल जाएगा जो कि स्मार्ट स्टाइल है, जो हमने अभी चॉइस किया है, जो इसका पहले से था। तो इसमें आपको कैलेंडर का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पे हार्ट रेट का ऑप्शन भी मिल जाएगा आपको। और इसका जो डिस्प्ले टच रिस्पॉन्स है वॉच का काफ़ी हद तक बढ़िया है। तो ये देख सकते हो आप, इसे हार्ट रेट भी मेजर कर सकते हो और पीछे सेंसर्स वर्किंग है। तो इसे हम एग्जिट कर लेते हैं। अब हम वॉच को कनेक्ट कर लेते हैं अपने फ़ोन से Bluetooth के थ्रू। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हो मैं सर्चिंग फॉर डिवाइस कर रहा हूँ। तो यहाँ पे जो फर्स्ट है ये मेरा डिवाइस है, तो मैं इसे कनेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पे मुझे मोबाइल पे अपने Bluetooth ऑन कर देना है। तो यहाँ पे आपको Bluetooth का पेयरिंग ऑप्शन आएगा, तो इसे आपको पेयर कर लेना है। और ये जो वॉच है ये आपके फ़ोन के साथ पेयर हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो कनेक्टिंग, और ये कनेक्ट हो चुकी है वो अपने मेरे फ़ोन के साथ। तो मैं इसे आपको कॉल करके बता देता हूँ।
तो मैं ऐसे एक रैंडमली नंबर कर लेता हूँ और इसे कॉल पे क्लिक कर लेता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हो मेरे फ़ोन पे कॉल लग गया है। आप इसी वॉच पे अगर आपके फ़ोन पे कोई कॉल आएगा तो आप इसी वॉच पे उसे आंसर कर सकते हो। और जो भी आप यहाँ से भी डायल कर सकते हो, यहाँ पे आपको फ़ोन बुक का भी ऑप्शन मिल जाएगा, आप वहाँ से डायरेक्टली कॉल भी कर सकते हो अगर आपका फ़ोन आपके नज़दीक नहीं है। और ये है इसका ऐप, क्यू डी फिट इसका ऐप है। तो मैं मैंने डाउनलोड कर रखा है, क्यू डी फिट करके इसका ऐप है, प्ले स्टोर ऐप स्टोर दोनों पे मिल जाएगा। तो ये है इसका ऐप। तो हम पेयर कर लेते हैं अपने H T sixty six smart watch को इसके ऐप के साथ। तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे सर्चिंग हो रहा है, तो मैं इसे पेयर कर लेता हूँ। तो अपने ऐप इसको इस वॉच को मैं पेयर कर लेता हूँ मेरे ऐप के थ्रू। तो ये फर्स्ट वाला जो है ये वॉच है मेरा HT66। तो सबसे पहले मैं चेक कर लेता हूँ उसे, फाइंड your bracelet से। तो ये जो वॉच है ये रिंग करेगा या वाइब्रेट करेगा। तो अब ये वाइब्रेट होगा, जैसे कि आप देख सकते हो मिसिंग वॉच। तो इसे आपको ओके कर देना है तो ये वाइब्रेशन बंद हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ से आपको डायल पुश का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से आप कोई भी वॉलपेपर लगा सकते हो, जैसे कि मैं ये इसमें इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो ये फ़िलहाल डाउनलोडिंग हो रहा है मेरे इसमें। इसके बाद ये वॉच में इंस्टॉल होगा। तो इसमें थोड़ा टाइम लगता है आपको, इसमें थोड़ा सा सेकंड्स लगेंगे, बट ये इंस्टॉल हो जाएगा इसमें। तो जैसे कि आप देख सकते हो थर्टी टू परसेंट हो चुका है। तो जैसे कि आप देख सकते हो इसे सिक्सटी फाइव परसेंट हो चुका है। तो एक बार इंस्टॉल हो जाएगा तो मैं आपको वॉच पे बता दूंगा कि ये अब इंस्टॉल हो चुका है। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये वॉच पे इंस्टॉल हो चुका है और वॉच एक काफ़ी हद तक प्रीमियम सा लुक दे रही है। इस पर जो इसकी जो डिस्प्ले क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया डिस्प्ले क्वालिटी है। और यहाँ से आपको कस्टम डायल का भी ऑप्शन मिल जाएगा, तो यहाँ से आप सेट कर सकते हो। फ़िलहाल मैं अभी सेट करके नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मैंने प्रीवियसली मेरे बहुत सारे वीडियो में बता दिया था कैसे सेट करना है। और वॉच में आपको कंप्लीट वायरलेस चार्जिंग का Support मिल जाएगा। और जैसे कि आप देख सकते हो ये वॉच कम्प्लीटली वायरलेस चार्जिंग को Support करती है। और इसका जो चार्जिंग का जो नोटिफिकेशन है काफ़ी मुझे एक स्टैंडर्ड नोटिफिकेशन लगता है।
इस वॉच की अगर मैं कलर ऑप्शन की बात करूँ तो इसमें आपको थ्री ऑप्शंस मिल जाएंगे, तीनों भी कलर अवेलेबल है। और एट लास्ट मैं बात करता हूँ इस वॉच की प्राइस की, तो ये आपको थ्री थाउजेंड के अराउंड मिलने वाली है। और अगर आपको बाय करना है तो हमारा नीचे नंबर दिया गया है, हमारा ग्रुप भी दिया गया है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हो या हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो। अगर आपको कोई नेक्स्ट टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हो। तब तक के लिए गुड बाय।